Hello everyone, welcome to electrical department. आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम bteup के लेटेस्ट अपडेट के बारे में बात करेंगे। ये अपडेट है सेकंड और फ़ोर्थ सेमेस्टर के mock test को लेके। साथ ही सेकंड और फ़ोर्थ सेमेस्टर के जो भी स्टूडेंट हैं उनके जो भी डाउट हैं इस वीडियो में बिल्कुल क्लियर कर देंगे। और साथ ही इस वीडियो में आपको बताएंगे ये चीज़ें आप जान भी लीजिए कि आपको registration कब करना है और mock test कब देना है। जैसे मान लीजिए अगर आपको आईडी पासवर्ड कल के डेट में मिल जाती है तो आपको registration के साथ ही mock test देना है या registration करने के बाद भी mock test दे सकते हैं। ये चीज़ें हम क्लियर कर देंगे क्योंकि फाइनल ईयर वालों का तो mock test और registration और एग्ज़ाम भी हो रहा है, तो उनसे कुछ एक्सपीरियंस है तो आपको हम ये सब बातें बता देंगे। और साथ ही आपको बता देंगे आईडी और पासवर्ड कब मिलेगा। तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिए। और साथ ही आपको बता दें कि सेकंड और फ़ोर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट के लिए हमने एक Whatsapp Group बनाया है। लिंक में हम डिस्क्रिप्शन में हम आपको लिंक देंगे, वहाँ से आप ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। और ये ग्रुप आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल, हेल्पफुल होने वाला है क्योंकि इसमें हम एग्जाम से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस वगैरह होंगे, पीडीएफ वगैरह होंगे, सब कुछ वहाँ पर प्रोवाइड करेंगे। साथ ही आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। सेकंड और फ़ोर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट को परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर देखिए लेटेस्ट अपडेट में लिखा गया है कि आप लोगों का जो सेकंड और फ़ोर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, यहाँ पर आप ध्यान से देख सकते हैं सेमेस्टर सिस्टम द्वितीय एवं चतुर्थ सेमेस्टर के छात्र छात्राएं चौबीस, पच्चीस, छब्बीस अगस्त को क्या होगा, आपका पंजीकरण भी कर सकते हैं। mock test करने का मतलब इसमें तीन डेट दिया गया है, चौबीस को दिया गया है, पच्चीस को दिया गया है और छब्बीस को। तो आप या फिर चौबीस को कर लीजिए registration या फिर पच्चीस को छब्बीस को registration किसी भी दिन कर सकते हैं आप। लेकिन आप ये ध्यान दीजिएगा कि जिस टाइम आप registration करिएगा, registration का क्या प्रोसेस है इसका वीडियो हमने पहले ही अपडेट अपलोड कर दिया है, वहाँ पर आप देख सकते हैं। जिस टाइम आप registration करें, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए आप चौबीस तारीख को आपको आईडी और पासवर्ड शाम के टाइम में मिल जाता है। आपको बता दें दिन में आप परेशान मत होइएगा, आपको आईडी और पासवर्ड जो है छः बजे के बाद ही यूराइज पोर्टल पर देखने को मिलेगा। आपको वहाँ पर एग्जामिनेशन टाइम टेबल का एक ऑप्शन आएगा, उसी में आपको आईडी और पासवर्ड मिलेगा। तो जब आपको आईडी और पासवर्ड मिलेगा, आप जिस टाइम registration करिएगा उसी टाइम mock test भी दे देंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। क्योंकि नहीं तो अगर registration करेंगे फिर बाद में mock test देंगे तो थोड़ा सा दिक्कत होगा। तो यही ध्यान दीजिएगा कि registration के साथ ही mock test दीजिएगा। बाकी आपका एग्जाम जो होगा पाँच अगस्त से शुरू होगा, पाँच सितंबर से शुरू होगा आपका एग्जाम, ठीक है। और आपको बता दें कि mock test कितनी बार देना है, ठीक है। तो mock test आपको दो बार देना है। मैक्सिमम mock test जो अलाउ किया गया है bteup की तरफ से दो बार। आप किसी भी डिवाइस से दे सकते हैं या फिर मोबाइल से या लैपटॉप से। और ये ज़रूरी नहीं है कि अगर आप mock test मोबाइल से देते हैं तो एग्जाम लैपटॉप से भी दे सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। या फिर आप एक बार एक mock test आप मोबाइल से दीजिए और दूसरा mock test जो है आप लैपटॉप से भी दे सकते हैं। या फिर दोनों डिवाइस में लॉगिन हो जाएगा, फिर एग्जाम के टाइम आप मोबाइल से चाहे एग्जाम दीजिए या फिर लैपटॉप से दीजिए, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है।
देखिए यहाँ पर सर ने भी बता दिया है कि फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर ध्यान दें, यदि आपको दो, यदि आपको यदि दो mock test देने को मिलता है तो दोनों mock test अलग अलग डिवाइस में दीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगा कि आप फ़ोन से दें या लैपटॉप से। इससे आपके दो डिवाइस क्या होंगे, तैयार हो जाएंगे पेपर देने के लिए। यदि किसी के पास लैपटॉप है और एक फ़ोन है तो ऐसा करें, mock test फ़ोन में दें और एक लैपटॉप में दें। फिर देखिए इसमें कहा जा रहा है या जिसके पास लैपटॉप न हो दे, न हो दो अलग अलग फ़ोन से mock test दें। आप एक सिर्फ एक फ़ोन से ही mock test दे सकते हैं और अलग अलग फ़ोन से भी mock test दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और आपको हम यही कहेंगे कि आप लोग अपना एग्ज़ाम लैपटॉप से दें, बहुत ही अच्छा रहेगा। आपको एक अपडेट के बारे में और बता देते हैं, bteup की तरफ से latest update है, ये आपके आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा, ठीक है। देखिए इसमें बताया गया है कि आप, आप देखिए एग्ज़ाम देने के जब आप पाँच सितंबर से जब आपका एग्ज़ाम स्टार्ट होगा तो एग्ज़ाम देने के दो तरीके हैं। पहला तो आप एक यूराइज पोर्टल पर जाइए, वहाँ पर एग्जामिनेशन लिंक का ऑप्शन होगा, वहाँ से एग्ज़ाम दे सकते हैं। और यहाँ पर दूसरा bteup ने जारी कर दिया है कि आप अपने क्रोम ब्राउज़र पर जाइए और वहाँ पर सर्च कीजिए U P B T exam dot in, और जैसे ही आप ये सर्च करेंगे तो जो आपको I D, I D मिला है और आपको जो पासवर्ड मिला है वहाँ पर डालने के लिए बोलेगा, और जैसे ही आप आईडी और पासवर्ड डालेंगे तो आप सीधे पहुँच जाएंगे अपने एग्ज़ाम पोर्टल पर, ठीक है। तो आपको कोई दिक्कत वाली बात इसमें नहीं है, आप यूराइज पोर्टल पर जाकर भी एग्जामिनेशन लिंक वाले ऑप्शन पर क्लिक करके एग्ज़ाम दे सकते हैं और क्या कर सकते हैं, और U P B T exam dot in Chrome पर सर्च कीज करके वहाँ से भी एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो अभी तक के लिए सेकंड और फ़ोर्थ सेमेस्टर के लिए यही अपडेट था। और आप Whatsapp Group से ज़रूर जुड़ जाइए, अगर जो भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं तो Whatsapp Group से जुड़े ज़रूर जुड़ जाएं, वहाँ पर हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे, ठीक है। अब अब कोई नया अपडेट आता है, जैसे ही आईडी और पासवर्ड मिलता है किसी स्टूडेंट को तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे।